हेलो फ्रेंस मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंस आज हम सीखेंगे यह डिजैन एक सिलयम का बहुत खोशर डिजैन है यह आप इसको किसी भी प्रोजेक्ट में अपलाई कर सकते लेडी जैन्स या छोटे बच्चों के स्वेटर में भी आप इसको डा यह पहला फंदा इसको तो हम सीधाई बना लेंगे इन दोनों फंदों के बीच से इस तरह से फंदा लेना है एक सिलयम का डिजैन है इस तरह से फंदा लेके एक बार आगे की तरह फंदा रखा आगे की तरह फंदा लेके दो फंदों के बीच इस तरह से एक बार और ले ले तीन फंदे बन गए हैं अब इन चार फंदों को इखटे घटा लेंगे पीछे से इखटे इनको घटा लेंगे इस तरह से पीछे से इखटे घटा लेंगे इस तरह से और इन चार फंदों को सीधा सीधा करके बना लेंगे एक दो तीन चार यहां भी एक दो फंदों के बीच से इस तरह से धागा लेना है एक बार ऐसे लिए धागा आगे की तरब लेके एक बार इसी दो फंदों के वीच से और धागा लेना है यह तीन फंदों हमारे बन गए हैं और इन चार फंदों को इखटा घटा लेंगे बैक शेर से इन चार फंदों को इखटे घटा लेंगे हाद धागा तुर धिला लेजिया यह इखटे घटा लेंगे इस तरह से एक डो तीन चार इसको सिधा ही बना लेंगे उल्टी सिलाए उल्टी उल्टी करके कम्प्लीट कर लेंगे उल्टी सिलाए उल्टी उल्टी करके कम्प्लीट करेंगे अब यह हमने डिजयन बना रखा था ँऐ कंद हम सीधाही बना लेंगे। और यह हमने डिजयन बना रखा था उस 4 फंदों को भी सीधा ही बना लेंगे 1,2,3,4 अब इन 4 फंदों में डेजन बनेगा एक दू दो फंदा बीज में इस तरह से लेना है एक बार इस तरह से लिए धागा को हम पीछे तरब लेके एक बार और ले लेंगे इसमें से धागन निकालके और हमारे 3 फंदे बन गए हैं अब इन चार फंदों को एक खटा बैक से खटा लेंगे अब इन चार फंदों को सीधा सीधा करके बना लेंगे एक तो इनकी बीच से फंदे लेना है इस तरह से और पीच्छे को घुमाया और फिर दो फंदों के बीच से एक बर लेके तिन फंदे बन गए अब तीन फंदे बनाने के बाद इन चार फंदों को एक खटा बैक से खटा लेंगे इससा इट वाला फंदा है इसको हम सीधा ही बना लेंगे उल्टी से लाए उल्टी करके Kalm ren कर लेंगे एक सीलाएं का दीजेइन हई आप इसको कि सी बी प्रोजेक्त रेकर सकते हैं जैसुल स polítर कार्ड़ीज काडीगन हाब काडीगन याрах चोट इह बच्छों के करके कम्प्टीट कर लेंगे यह सलाई भी हमारी पूरी हो चुकी है यह इस तरह से बन के आता है पूरा बन के यह इस तरह से दिखता है यह बहुत खुपसर डीजैनिर दिख रहा है किसी प्रोजेक्ट में आप इसको अप्लाए कर सकते हैं थैंक यू फिर मिलते एक नए वीडियो के साथ